पर्ची वाला चमत्कार दिखाएं, एक करोड़ ले जाएं। dhirendra krishna shastri को फिर मिला चैलेंज, जानिए किसने दी है चुनौती। bageshwar dham sarkar के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। धीरेन्द्र शास्त्री अपने चमत्कारों के लिए भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के दूसरे देशों में भी पहचान बना चुके हैं। अक्सर ही धीरेन्द्र शास्त्री के दरबार से वीडियोज सामने आते रहते हैं जिनमें वो बिना पूछे ही लोगों की परेशानी को पर्चे पर लिखकर बताते हुए नजर आते हैं। कई मौकों पर तो ऐसा भी देखने को मिला कि उन्हें स्टेज पर बैठे बैठे कुछ ही समय में भूत प्रेत तक भगाए। हालांकि इस तरह के दावे हम नहीं बल्कि धीरेन्द्र शास्त्री की तरफ से किए जाते रहे हैं। अपने इन्हीं चमत्कारों के लिए कई बार वो लोगों के निशाने पर भी आ चुके हैं। बीते दिनों नागपुर की एक संस्था अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति की तरफ से एक चैलेंज दिया गया था। इस चैलेंज के तहत संस्था ने कहा था कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री को अपना वो चमत्कार दिखाना होगा जो वो अपने दरबार में करते हैं। हालांकि अंतर ये होगा कि धीरेन्द्र शास्त्री को ये चमत्कार संस्था द्वारा निर्धारित जगह पर करना होगा। हालांकि उस वक्त धीरेन्द्र शास्त्री संस्था की बताई गई जगह तो नहीं गए, लेकिन उनकी तरफ से ये कहा गया था कि जिन्हें चमत्कार देखना है वो यहाँ आए। फिलहाल नागपुर की संस्था का ये मामला जैसे तैसे सुलझा तो अब मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा के रहने वाले आयुर्वेदाचार्य प्रकाश टाटा की तरफ से धीरेन्द्र शास्त्री को चुनौती मिल गई है। छिंदवाड़ा के रहने वाले आयुर्वेदाचार्य प्रकाश टाटा ने पंडित dhirendra krishna shastri को अपनी संस्था आत्मा सम्मान मंच मुंबई की ओर से चुनौती देते हुए कहा है कि अगर धीरेन्द्र शास्त्री के पास सच में कोई सिद्धि है तो उन्हें हमारे लिखे पर्चे को अपने पर्चे में लिखकर बताना है। अगर धीरेन्द्र शास्त्री ये बताने में सफल रहते हैं तो हम उन्हें एक करोड़ रुपए देंगे, लेकिन अगर वो ऐसा करने में असफल रहते हैं तो धीरेन्द्र शास्त्री को ग्यारह लाख रुपए हमें देने होंगे। ये पैसे हम नासिक के पास स्थित हनुमान जी के जन्मस्थान में रोड बनाने के लिए मुख्यमंत्री कोष में डाल देंगे। क्यों दी है चुनौती? आयुर्वेदाचार्य प्रकाश टाटा का कहना है कि उन्होंने धीरेन्द्र शास्त्री को ये चुनौती इसलिए दी है क्योंकि वो देख रहे हैं कि भारत में अंधविश्वास काफी बढ़ गया है। मंच से भूतों को भगाने का दावा किया जा रहा है, क्या ये सच है या नहीं किसी को पता नहीं। स्टेज पर लोगों के सामने कुछ भी कह दिया जाता है और पूछने गया शख्स भी इतने लोगों के सामने झूठ को भी सही मान लेता है। कोई भी इस झूठ के खिलाफ आवाज नहीं उठाता, इसलिए उन्होंने धीरेन्द्र शास्त्री को ये चुनौती दी है।